वेस्ट इडीस की टीम ने वन डे सिरीज के 6 के 6 मैच टीम इंडिया को बुरी चरीके से हराए साल 1983 इंडियन क्रिकिट का सबसे गोल्डन इर माना जाता है क्योंकि ये वो साल था जिसमें पहली बार टीम इंडिया ने कपिल देव की कप्तानी में वन डे का वर्ड कप अपने नाम किया था ये बात इसलिए भी बड़ी हो जाती है कि इस टीम ने जिस टीम को फाइनल में हराया था वो उस वक्त की सबसे धाकड सबसे पावरफुल टीम थी वो टीम जिसने 1975-1979 का वर्ड कप अपने नाम किया था और 1983 के वर्ड कप के फिनाले तक भी पहुँच गई थी जी हाँ में बात कर रहा हूँ वेस्ट इंडीस टीम की जिसने 1983 के पहले 20 साल तक लगातार इंटरनेशनल क्रिकेट को डो मिनिट किया था एक ऐसी टीम जिसमें विव रिचर्ट्स, मेलकम मार्शल और क्लीव लोईट जैसे खिलाडी शामिल थे ऐसी टीम को हराना कोई छोटी बात नहीं थी और उस फाइनल मैच की सबसे मज़िदार बात ये थी कि टीम इंडिया मात्र 183 रन पे ही ओलाउट हो गए थी यानि कि वेस्ट इंडीस जैसी धाकर टीम को साथ होवर में मात्र 183 रन ही बनाने थे लोगों को लगने लगा था कि वेस्ट इंडीस इस मैच को जीत कर लगातार तीसरा वर्ड कप अपने नाम बड़े आसानी से कर लेगी लेकिन तब किस्पत ने पल्टा खेल, खिलाडियों ने दिखाया दम और टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीस के सारे खिलाडियों को कि कल के चुहे हम शेरों को हरा कैसे गए तबी वेस्ट इंडीस के क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने इंडिया के साथ 6 बंडे और 6 टेस्ट मैच खेलने का प्रस्ताव रखा और इंडियन टीम को चैलेंज किया उन्होंने ये सोचा कि इंडियन टीम को इंडिया की ही सरजमीन पर हरा कर हम ये साबित करेंगे कि टीम इंडिया ने वर्ड कप तुक्के से जीता है और इसी वज़े से वेस्ट इंडीस ने अपने बेस्ट खिलाडी इस टूर के लिए भीजे अब वेस्ट इंडीस के टीम जो सोच कर आई थी वो हुआ भी वेस्ट इंडीस के टीम ने वंडे सिरीज के 6 के 6 मैच टीम इंडिया को बुरी तरीके से हराई जिसमें से कुछ मैच तो टीम इंडिया 150 से जादा रनों से हारी टेस्सीरीज के शुरू के तीन टेस्ट भी टीम इंडिया बुरी तरीके से हार गई उसके बाद मीडिया पीछे पड़ गई मीडिया में छपने लगा कि टीम इंडिया तुक्के से वर्ड कफ जीती है और असली चेंपियन वेस्ट इंडीजी है अब इसके बाद दो रस्ते थे, या तो टीम इंडिया हार मान कर बैट जाती या कम बैक करती BCCI ने इसके लिए टीम इंडिया की काउंसलिंग शुरू की, हर एक खिलाडी की काउंसलिंग की गई और उन्हें ये समझाया गया कि तुम ही वो खिलाडी थे जिनोंने 1983 के वर्ड कप को जीता था इसमें सबसे पहले गावसकर को काउंसल किया गया और उन्हें समझाया गया कि तुम ही वो विनर हो और तुमें अब डिफेंडर की जगा अटैकर बनके खेलना है और हुआ भी कुछ यूँ ही इसके बाद टीम इंडिया ने कमबैक किया और उसके बाद के तीनों टेस्ट मैच टीम इंडिया ने बचाये और एक भी मैच वेस्ट इंडीस को जीतने नहीं दिया और इस ट्रेस सीरीज के आखरी मैच को जिस तरह से टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीस के मूँ से चीन का ड्रो करवाया था वो कमाल का था आखरी मैच फिरोशा कोटला मैदान पर खेला गया था जिसमें फिर से एक बार टीम इंडिया पहली पारी में पुरी तरह से फ्लोप होकर ओल आउट हो गई थी लोगों को ये लगने लगा था कि दूसरी पारी में भी टीम इंडिया लंच से पहले पहले ओल आउट होके ये मैच गवा देगी लेकिन हुआ उसका कुछ उल्टाई दूसरी पारी के पहले ओवर में कर्टली वोल्च को सुनील गवसकर ने चार बाउंडरिया मार कर अपने इरादे जता दिये थे और जहां पर लोग सोच रहे थे कि लंच से पहले पहले टीम इंडिया ओल आउट होकर मैच गवा देगी वही सुनील गवसकर ने लंच से पहले पहले ही शतक ठोक दिया और इस मैच को इंडिया की तरफ कर दिया और इस मैच को बचाने में अपनी एक एहम भूमी का निभाई कर्टली वोल्च अपनी ओटो बाइग्राफी में इस मुवमेंट को लिखते हुए कहते हैं कि वो दिन था जब सुनील गवसकर ने अपना एटिट्यूड चेंज किया था तबी से इंडियन क्रिकेट चेंज होना शुरू हो गया था इसमें सीखने लाइक बात ये हैं कि कभी-कभी फेलियर्स का सामना करते-करते इंसान अपनी शक्तियां भूल जाता है वो ये भूल जाता है कि उसने अपने दम पर क्या-क्या अजीव किया है In that case, इनकी शक्तियों को याद दिलाने का काम घर पे माता-पिता को स्कूल में टीचर को, कंपनी मैचार को और बाकी जगा पे कांसलर को करना होता है और जिसका कोई नहीं होता उसका उपर वाला होता है याद रखिए कि फेलियर्स सबकी लाइफ में आते हैं लेकिन उससे घबराने का नहीं अगर आपके जिंदगी में फेलियर्स आए तो एक जगा पे शांती से बैठिए और अपने कैलीबर के बारे में और अपने अचीवमेंट्स के बारे में सोचिए ताकि आपको हिम्मत आए कि आप अपनी जिंदगी में कुछ भी कर सकते हो याद रखो मेदान में हारवा इंसान तो एक बार फिर भी जीत सकता है लेकिन मन से हारवा इंसान कभी नहीं जीत सकता इसलिए मन के जीते जीत है मन के हारे हार अपने मन को कभी हारने मत देना